दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं types of injury in forensic medicine. तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम सबसे पहले क्लासीफाई क्लासीफाई करेंगे बिल्कुल आसान तरीके से। हम समझेंगे कि जो क्लासीफाई करने वाले टाइप आते हैं उनके अंदर कौन से कौन से सब टाइप आते हैं और उसके बाद हम उसको डिटेल के अंदर समझेंगे। तो सबसे पहले हम पता होना चाहिए जो इंजरी होता है वो आपका सेक्शन 44 आईपीसी के साथ डील करता है। ये क्या होता है कि इंजरी को बोलते क्या हैं, जब इलीगल हार्म हो बॉडी को, माइंड को, रेपुटेशन को और प्रॉपर्टी को। चार टर्म पूछी जाती हैं आपके। वाई कई बार वाइवा होता है एग्जाम के अंदर, उसमें पूछा जाता है कि इंजरी का मतलब क्या, किसको कब किस चीज़ को डैमेज होगा, हार्म होगा, तब हम बोलेंगे इंजरी हुआ है। तो आपका बॉडी, माइंड, रेपुटेशन, प्रॉपर्टी, चार टर्म आपको पता होने चाहिए। उसके बाद आता है इंजरी आपका हम तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। एक आपको मैकेनिकल, एक थर्मल, एक केमिकल। जो आपके मैकेनिकल है, मैकेनिकल आपके फिर से चार या पांच टाइप। ब्लंट फोर्स की वजह से क्या होगा, Abrasion हो सकती है, कंट्यूजन हो सकती है जिसको हम ब्रूस बोलते हैं, Laceration हो सकता है। सेकंड आता है शार्प फोर्स की वजह से। शार्प फोर्स की वजह से Incised wound और आपका चॉप वुंड, दोनों आपके शार्प फोर्स की वजह से होते हैं। पॉइंटेड वेपन्स की वजह से आपका जो स्टेप्स वाउंड होते हैं वो आपके होते हैं पॉइंटेड वेपन की वजह से। लेकिन इसकी जो, इसको कैसे हम पता करते हैं, इसकी डेप्थ होती है ना वो हमेशा लेंथ और ब्रेथ से ज़्यादा होती है स्टेप वाउंड की, जिसके जो पॉइंटेड वेपन की वजह से होता है। उसके बाद जो फायर आर्म है उसकी वजह से राइफल फायर फायर आर्म और स्मूथ बोर्ड फायर आर्म है, वो ऑलरेडी जो आपका बैलिस्टिक टॉपिक है उसके अंदर हमने डिस्कस कर लिया है राइफल और स्मूथ, वो आप वहाँ वहाँ से देख सकते हो। और ब्लास्ट इंजरी भी हमने उसमें के अंदर डिस्कस किया था कि ब्लास्ट के अंदर मोस्ट कॉमन इंजरी कहाँ पर होती है, टिम्पेनिक मेम्ब्रेन कब होती है, ठीक है। तो ये बात की हमने मैकेनिकल इंजरी के सब टाइप की। उसके बाद आता है थर्मल इंजरी। थर्मल इंजरी दो टाइप की हो सकती है दोस्त, एक हीट की वजह से, एक कोल्ड की वजह से। हीट की वजह से आपका दो टाइप के, जनरलाइज इफेक्ट और लोकलाइज इफेक्ट। जनरलाइज की वजह से आपका हीट हाइपर पायरेक्सिया जिसे हम हीट स्ट्रोक बोलते हैं, हीट एग्जोसेशन आप जिसको हम हीट कोलैप्स बोलते हैं, और हीट क्रैम्प्स जिसको हम माइनर्स क्रैम्प्स बोलते हैं, वो आपके जनरलाइज इफेक्ट होते हैं हीट के। लोकलाइज इफेक्ट के अंदर बर्न जिसे जो ड्राई हीट की वजह से होता है, और स्काल्ड्स जो आपके मॉइस्ट हीट की वजह से होता है, वो आते हैं effect, localize effect of heat, ठीक है। ये आपको सबसे पहले टाइप पता होना चाहिए। उसके बाद आता है दोस्त आपका ड्यू टू कोल्ड। कोल्ड की वजह से आपका फिर से सेम वैसे जैसे हमने हीट में डिसाइड अभी डिस्कस किया है, एक जनरलाइज इफेक्ट हो सकता है, एक आपका लोकलाइज इफेक्ट हो सकता है। जनरलाइज के अंदर हाइपोथर्मिया, हाइपोथर्मिया मतलब जब टेम्परेचर बॉडी का कम हो जाता है कंप्यूटर इसके अंदर, ठीक है। इसके अंदर आपको हाइपोथर्मिया मिलेगा हीट की वजह से, लेकिन यहाँ पर हाइपोथर्मिया मिलेगा, हाइपर हाइपो, ठीक है।
टेम्परेचर कम, कोल्ड की वजह से यहाँ पर हीट की वजह से ज़्यादा। लोकलाइज इफेक्ट कौन से कौन से होंगे दोस्त? नंबर वन आता है फ्रोस्ट बाइट, जैसे जो होता है आपका ड्राई कोल्ड होता है उसकी वजह से होता है फ्रोस्ट बाइट, और जो वेट कोल्ड होता है उसकी वजह से होता है ट्रेंच फुट, ठीक है, trench foot, wet cold, frost bite, dry cold. उसके बाद ये बात की हमने हीट और कोल्ड की वजह से। उसके बाद केमिकल की वजह से, केमिकल कोरोजन एंड इरिटेशन। इसके अंदर कोरोजन जो कॉन्टैक्ट की वजह से होते हैं वो आते हैं आपके स्ट्रॉन्ग एसिड एंड एल्कली। जो आपका टॉक्सिकोलॉजी पार्ट है उससे उसमें हम डिस्कस करेंगे कि कोरोसिव आपका कैसे एक्ट करता है, कैसे कैसे इसके एग्जाम्पल हैं, कैसे कैसे इससे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इरिटेशन के अंदर आपका वीक एसिड एंड एल्कली आते हैं, ठीक है। तो ये बात की हमने केमिकल एजेंट की वजह से आपके इंजरी। उसके बाद जो बाकी अदर देन ये जो क्लासीफाई थे इनके अलावा आपकी लाइटनिंग होती है, इलेक्ट्रिसिटी की वजह से इंजरी हो सकती है, रेडिएशन की वजह से हो सकती है, एंड ब्लास्ट इंजरी, ठीक है, ये आती हैं अदर देन इंजरी। ओके, तो दोस्त आपको फिर से एक बार मैं समराइज़ कर देता हूँ। जो मैकेनिकल इंजरी के अंदर मेनली आप ब्लंट फोर्स की वजह से abrasion, contusion and laceration, sharp force की वजह से इंसाइज, चॉप वुंड, ठीक है, और पॉइंटेड की वजह से स्टेब वुंड। तीन चीज पॉइंट आपको मैंने याद रखने हैं। थर्मल इंजरी के अंदर heat, cold, sunlight, localize, generalize, localize, trench foot, frost bite, इसके अंदर hypothermia, heat cramps, heat, heat stroke और हीट कोलैप्स, ये आपके एग्जाम्पल थे। और बर्न एंड स्काल्ड आपको लोकलाइज इफेक्ट हैं। कोरोसिव इरिटेशन केमिकल के अंदर आएंगे। और चार पॉइंट आपको पता होने चाहिए कि इंजरी का, और अदर देन ये इसके एग्जाम्पल हैं। तो दोस्त ये था हमारा सबसे पहले इस वीडियो के अंदर हमने ओवरव्यू देखा इंजरी का। उसके बाद हम वन बाय वन इसके देखेंगे कि Abrasion, Contusion, इनको डिस्कस करेंगे। तो इसी वीडियो से आपको फ़ायदा हुआ है तो दोस्त आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी करना, जिससे मुझे लगेगा कि हाँ जो मैं समझाना चाहता था तो वो आप समझा पाया। तो होप कि आपको फ़ायदा हुआ होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक बाय।